उप्तिसाब 2024 के चुनाव की रंगीनियात जो हैं मैसूस होने लगी है हाला कि चुनाव तो काफी दूर है तो उसको लेकर अपने नगर में क्या माहो लए सियासी तोर पर जो है नगर में 2024 को लेकर के काफी हल चल है और लोग जो है आगे सेंटरल गवर्मेंट को जो है सिलेक्ट करने और चुनने को लेकर के चर्चाएं भी करते हैं बाचीत हो रही है बराबर जी और उस सिलसले में जो है मौजूदा सत्तापक्च जो कुछ कर रहा है उस पर भी लोग आंकलन करते हैं अपना जी और उनके लिए जो है जो विपक्च अपना पिर्यास कर रहा है जी उस पर भी जो है लोगों के बीच में चर्चा होने लगी है अश्य मलतब आईसी क्या खामिया है जैसे मलतब भारती जन्ता पार्टी तो अपने नो साल का विकास गिना रही है बीपक्च इतना खामोस की हुए जबकि उसके आगे बहुत सारे टूल है और देखिए बारती जन्ता पार्टी जब सत्ता में आई है और सत्ता में आने के बाद उन्होंने जो संसाधन अपनी बातों के उठाने के थे देश में उनको बहुत ज़ादा डेमुलाइस किया और कहीं न कहीं इस तरह के जो स्टेच थे उन सब को जो है उनके अंदर भै पैदा हो गया कि सरकार की आलोचना अगर करेंगे तो हमारी खेर नहीं है तो कहीं न कहीं जो है मौजूदा सत्ता ने विपक्च को संसादन विहिन कर दिया वो कह रहा है अपनी बात और बराबर प्रयासरत भी है और बराबर कोशिश भी कर रहा है पीछे जो उससे कमजोरिया थी वो उसको दूर करने की भी कोशिश कर रहा है लेकिन जो समूचा मीडिया है और जो इस तरह के संस्तान है जहां से वो बाते आम जन्मानुस तक जितनी तेजी से पहुँचना चाहिए तो उन पर अभी कहीं न कहीं एक छत्र तोर पर मौजूदा सत्ता शासन की धमक है उ और हमारा मानना यह है कि जो विपक्ष के समूचे प्रियास है तो चौबिस में हमें ऐसा विश्वास है कि हहां की जन्ता जो एपने आप में आजयात महसूस करेंगे और तब जो है सही तरीके से लोगों की बाते आना शुरू हो पाएंगे अच्छा मैं अपने दो सवालों को एकी सवाल में कर लेता हूं कि आपकी नजर में भारती जनता पार्टी की सबसे बड़ी ताकत क्या है और सबसे बड़ी कमजोरी क्या है भारती जनता पार्टी जो है वो हिन्दुस्तान ने घर्स-थर पर एलक्षन होते हैं लुँज तो वहर वक्त जो है एलक्शन मूड में रहते हैं जे संगटन की ताकत के साथ पूरी सरकार हो Isetre rodzaj लाग रहे हों, उनके मंतरी हों, तो वो ये समझते हैं कि पूरी जो भारत की जंता है, जिस इस्टेट में वो काम कर रहे हैं, उनके पास अगर कोई ड्यूटी है नंबर 1 पर सबसे ज्यादा, तो वो ड्यूटी सिर्फ ही है कि वो पूरी सरकार सारा मंत्राले सारा केबनेट स्टेट सरकारे हर वक्त इलक्षन मूड में रहती है और इसका कहीं न कहीं उनको लाब भी मिलता है दूसरे लोग इस तरह की पोजिशन में नहीं होते हैं जब इलक्षन का समय आता है जब वो तैयारी शुरू करते हैं भारती जन्ता पार्टी जो है पांचो साल इलक्षन मूड में ही रहती है तो यह तो हो गई ताकत अब कमजोरी क्या है कमजोरी है कि जिस तरह का देवमालाई विकास का जो मॉडल पेश किया है भाजपा ने तो वो जो है जमीनी मुद्दों से बिलकुल विपरीत है जो भारत की इस्तिती है पूरे भारती समाज की जो इस्तिती है तो उनका विकास मॉडल जो है उस पर फिट नहीं बैठता है और यह बात जो है लोगों की समझ में आती है इसके लिए समय लगता है धीरे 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 आज जैसे समझ में आने लगा है जैसे यहां एक बहुत बड़ा इशू हमेशा रहा और आज भी वो इशू है उधारण के तौर पर आपको बतला रहा हूं रोजगार तो जो माडल पर उन्होंने बराबर परचार भी किया मीडिया के द्वारा अपनी बात भी रखी लेकिन हमने नौ सालों में यह देखा कि जो बड़े पूंजी पती लोग थे जो बड़े उध्धोग पती लोग थे वह बहुत ज्यादा डेवलप हुए और भारती समाज जिसकी जो है 95% अवादी तो मिडिल किलास में लौर मिडिल किलास जो जीती थी तो उस तक जो है वो विकास का कोई भी जो है किया हुआ काम नहीं पहुंचा नतीजा यह हुआ कि इतने अर्सों के बाद जो है नौजवानों की बड़ी तादात को यह समझ में आने लगा कि हमें कहीं न कहीं पकोड़े को भी विकास समझना ही पड़ेगा नोक्रियों का मसला हो उनके और रोजगार का मसला हो दोग छेतर का मसला हो भारत में जब तक ये लोर मिडल किलास और मिडल किलास इसको ध्यान में रख करके कोई विकास का माडल नहीं बनाया जाएगा जब तक कोई भी पार्ट और भारती समाच जो है वाकई विकासशील हो विक्सित हो डेवलब हो अच्छा चलिए बहुत बहुत शुक्रिया यूपी छत्तर न्यूस से बात करने के लिए अगर आपकी तरफ से हमारी चैनल के माद्यम से कोई मैसेज देना चाहते हैं तो आप दे सकते हैं मैं सिर्फ लोगों से यही कहना चाहता हूँ कि लोकतंत्र में जो है विचारों को अलग-अलग रखने की इजाज़त होती है राजनीतिक पार्टियों के जरीए जो अलग-अलग विचार हैं उनके जरीए जो है मौझूदा सत्ता शासन के समय में जो लोगों ने आपस में पूरी पैदा ना करें हमारे भारत की खूभी है कि हम लोग जो है अलग-अलग संपर्दाय अलग-अलग धर्म अलग-अलग छेत्री हमारी जो है विशेस्ताओं के साथ पूरा समूचा जो है भारत कि इतनी विविन्दताओं के साथ एकता में अनेकता की खूभी रखता है हम आपके पाठगों से यही कहना चाहते हैं आपके देखने वालों से कि वो जो आए भारत की इस खूबी को नश्ट नहोने दें उसे बचाने के लिए हमेशा खड़े रहे